हेलो बच्चों, आज हम लोग Class 9 science का chapter 13 ourhealth का थर्ड video लेकर के आए हैं। इस video में हम लोग प्रिवेंशन एंड ट्रीटमेंट के बारे में और उससे आगे थोड़ा पढ़ेंगे और फिर उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, एक्सरसाइज के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। चलिए तो हम लोग क्या करते हैं, पढ़ना स्टार्ट करते हैं। देखिए ना, तो इस, इसमें लिखा हुआ है प्रिवेंशन एंड ट्रीटमेंट। प्रिवेंशन मतलब होता है बचाव, कि कैसे आप disease से बच सकते हैं, और ट्रीटमेंट, ट्रीटमेंट मतलब कि अगर आपको कोई disease हो गया है, अगर आप बच नहीं पाए हो, अगर आपको disease हो गया है तो आप किस तरीके से उसका ट्रीटमेंट कर सकते हो, उसको, उस disease को ख़त्म कर सकते हो। तो बोला जा रहा है there are two ways to treat an infection, मतलब कि दो, दो तरीके हैं जिससे आप क्या कर सकते, कर सकते हो, infectiousdiseases को ठीक कर सकते हो। पहला ट-, तरीका है by reducing the effect of the disease, मतलब कि क्या करिए, आप disease के इफेक्ट को कम कर दीजिए, disease के इफेक्ट को आप कम कर दीजिए। और दूसरा त-, तरीका है by killing the cause of the disease, और, और दू-, दूस-, दूसरा तरीका ये है कि, कि जो, जो आपके अंदर disease ले करके आया है ना, उसी को आप किल कर दीजिए, मार दीजिए। तो बताइए आपको कौन सा त-, तरीका सही लग रहा है? तो, तो आप बोलोगे सर, अ, ये तो दोनों, दो, दोनों तरीका सही है। हाँ बच्चे, दोनों तरीका सही है, लेकिन ना बच्चे क्या होता है, इस टाइप वाले, अ, वेज में ना, इस टाइप वाले वेज में आपको फिर से disease होने का चांसेस रह-, रहता है। सपोज करिए कि अगर आपको फीवर है और आपने क्या किया, फीवर का टैबलेट ले लिया बिना किसी, किसी डॉक्टर से कंसल्ट किए, ठीक है, तो इससे क्या होगा, आपका फीवर तो सही हो जाएगा, लेकिन फ्यूचर में आपको फिर से फीवर हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये, ये क्या है बच्चे, ये है by reducing the effect of the disease है। और, और, और इस तरीके में क्या होता है, इस तरीके में अगर आपको फीवर हुआ है ना, तो उसके पहले, पहले उसके हम लोग रीज़न को जानेंगे, कॉजेज़ को जानेंगे कि क्यों हुआ है, और फिर उसके बाद प्रॉपर ट्रीटमेंट दे करके उस, उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म को हम लोग, हम लोग क्या कर देंगे, किल कर देंगे, जिससे आपको disease फर्दर फ्यूचर में नहीं होगा, ठीक है। और अगर होगा भी तो कम से कम कुछ सालों के बाद होगा, ठीक है। चलिए तो हम लोग क्या करते हैं, पढ़ना चालू करते हैं इसको और समझते हैं। देखिए तो अब आगे ये बोला जा रहा है फॉर द फर्स्ट, फर्स्ट वाले तरीके में we, we can provide treatment that will reduce the symptoms, मतलब कि हम लोग ट्रीटमेंट प्रोवाइड करवाते हैं जिससे जो symptoms है ना वो क्या हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है। symptoms मतलब कि अगर आपको ना फी-, फीवर है तो फीवर है आपको, तो आपको हेडेक होगा, बॉडी पेन होगा, बॉडी पेन होगा, तो ना ये, ये अगर आप ना क्या, क्या करोगे, टैबलेट खाओगे, फीवर का आप टैबलेट खाते हो, पैरासीटामोल खाते हो ना टैबलेट, तो क्या होगा आपका ये symptoms क्या हो जाएगा, फीवर कम हो जाएगा और आपका हेडेक और बॉडी पेन है क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा वो, ठीक है।
For example we can take medicine that bring down fever. तो हम लोग क्या लेते हैं, मेडिसिन लेते हैं फीवर को ब्रिंग डाउन कम करने के लिए, रेड्यूस पेन और अरेस्ट लूज मोशन, मतलब कि मतलब कि पेन को कम करने के लिए हम लोग क्या लेते हैं, मेडिसिन लेते हैं फी, फीवर के केस में, ठीक है। We can take bed rest, और हम लोग क्या लेते हैं, बेड रेस्ट ले, ले लेते हैं। याद रखिए चाहे इस टाइप का वेज हो चाहे इस टाइप का वेज हो, दोनों वेज में आपको बेड रेस्ट लेना है ताकि बॉडी को क्या मिले, बॉडी को कम एनर्जी खर्च करना पड़े आपको, आ, आपको, आपको, आपको सही करने के लिए, ठीक है ना। तो we can take bed rest so that we can conserve our energy, मतलब कि हम, हम बेड रेस्ट लेंगे ताकि हमारा एनर्जी कंजर्व रहे और, और बॉडी क्या करे, मतलब कि उस disease से अच्छे तरीके से फाइट कर सके उस एनर्जी से, ठीक है। This will enable us to have more of it available to focus on healing. और अगर हम लोग बेड रेस्ट लेते हैं और अपने एनर्जी को कंजर्व रखते, कंजर्व रखते हैं तो हमें हीलिंग, हीलिंग मतलब कि हमें सही होने में क्या मिलता है, ज़्यादा सहायता मिलता है, ठीक है ना। But this kind of symptoms directed treatment, लेकिन जो हम लोग इस तरीके का जो ट्रीटमेंट करते हैं ना, by itself will not destroy the affecting microbes and the disease, मतलब कि इस टाइप के ट्रीटमेंट में हम लोग, हम लोग डिस्ट्रॉय नहीं करते हैं जो कि इन्फेक्टिंग microbes है disease का, will not be cured and may be recur, और, और वो क्या हो सकता है, disease हमको फिर से हो सकता है। रिकर मतलब होता है कि वो disease हमको फिर से हो सकता है और वो सही नहीं हुआ है अभी तक, ठीक है। तो, तो हमें करना क्या चाहिए, तो हमें करना क्या चाहिए, तो हमें प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाना चाहिए, प्रॉपर पहले टेस्ट करवाओ कि आपको हुआ क्या है एक्चुअली में, ठीक है। तो for this we need to be able to kill off the microbes, तो हमें क्या करना चाहिए, हमें ना किल करना चाहिए microbes को, जैसे कि virus हो गया, bacteria हो गए, fungi हो गए, बाय आइडेंटिफाइंग देम। आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, आप जा करके प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाइए, डॉक्टर से पूछिए कि डॉक्टर मुझे क्या हुआ है, ठीक है। तो, तो, तो डॉक्टर आपको देगा कि आप ये का, एक काम करिए, पहले तो आप जा करके टेस्ट करवाइए, फिर मैं बताऊंगा आपको कि आपको हुआ क्या है, जैसा आपका symptoms है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। Thus by testing the sputum, sputum mucus of cough, मतलब कि कफ का सैंपल लेगा या फिर ब्लड का सैंपल या फिर यूरिन का या फिर स्टूल का sample, the, the infective agent is determine, मतलब कि आपको डिटरमाइन करेगा कि आपको किसकी वजह से, मतलब किसकी वजह से हुआ है, इसकी वजह से हुआ है, इसकी वजह से हुआ है या किसकी वजह से आपको disease हुआ है। And the doctor prescribed medicine, और, और डॉक्टर क्या करेगा, आपको मेडिसिन प्रिस्क्राइब्ड करेगा उसी के अकॉर्डिंग जो आपको disease हुआ रहेगा, ठीक है ना। For example blood test confirm the presence of malaria, blood test करवाते हैं हम लोग मलेरिया जब हुआ रहता है तब। And the patient is Then given a certain doses of drugs. और पर्सन को बोला जा, जा जाता है कि आप ये सभी ड्रग्स लीजिए, मतलब कि दवाइयाँ लीजिए दैट कैन क्योर मलेरिया, अगर आपको मलेरिया सही करना है तो। It is essential to take a complete doses, और बोला जा, जा जाता है कि क्या लीजिए, कंप्लीट डोजेज लीजिए। अगर आपको फाइव टैबलेट दिया गया है कि मलेरिया में आपको फाइव टैबलेट्स खाना है, तो ऐसा नहीं कि थ्री, थ्री टैबलेट खाए और मलेरिया सही हो गया तो आप छोड़ दोगे, टैबलेट खाना नहीं बचे, टैबलेट फिर भी खाओ, टैबलेट फिर भी खाओ। कंप्लीट डोजेस ले, लेना है ड्रग्स का for a particular time period for complete cure, मतलब कि अगर आपको अच्छे तरीके से सही होना है तो आप क्या, क्या करिए, कंप्लीट डोजेज लीजिए ड्रग्स का, ठीक है। तो आई थिंक आपको समझ में आया होगा प्रिवेंशन एंड ट्रीटमेंट। चलिए अब, अब आगे पढ़ते हैं हम लोग। देखिए अब आगे बोला जा रहा है, अ, थर्टीन पॉइंट इलेवन में, वन वन में, अ, प्रिवेंशन ऑफ disease, disease को आप किस तरीके से रोक सकते हो। तो disease को रोक, रोकने का आपके पास बहुत तरीका होता है कि क्या, क्या करिए, आप उस disease कॉजिंग ऑर्गेनिज्म को ही मार दीजिए, या फिर आप क्या कर दीजिए, उसके इफेक्ट को कम कर दीजिए। तो ये, ये, ये सभी तरीके होते हैं disease को, अ, प्रिवेंट क-, करने के, मतलब कि आप उस disease से बच सकते हो, ठीक है। तो देखिए, अ, इसमें पहला क्वेश्चन मतलब कि Intext Questions क्या पूछा जा रहा है, तो Intext Questions में है कि write about some ways that can prevent us from having a disease, मतलब कि कुछ तरीका बताइए, कुछ तरीका बताइए कि जिससे हम लोग disease होने से बच सकते हैं, बच सकते हैं। तो पहला के, के, क्या, क्या है, पह-, पह-, पहला तो है पर्सनल हाइजीन, पहले, पहले तो आप खुद साफ सुथरा रहिए। दूसरा क्या है, क्लीन द environment, अपने आसपास के environment को क्लीन करिए, ठीक है। आ, उम, अगर आप क्या हो गए हैं, इन्फेक्टेड हो गए हैं ना, तो आप घर पे ही रहिए, stay at home, stay at home बोलते हैं ना कि अगर आप क्या हो गए हो, इन्फेक्टेड हो गए हो ना, तो घर पे ही रहो, जा कर के दूसरी जगह सब, सबसे घुलो मिलो मत, फैलाओ मत disease को। और दू-, दू-, फिर उसके बाद नेक्स्ट क्या है, आप बोल सकते हो कि हमेशा अपने हाथों को धो, धोते रहना चाहिए, wash our hand before using, uh, meal और आफ्टर हैविंग मील, मतलब कि लंच के बाद या खाना खाने के बाद हमेशा क्या क्या करिए, हाथों को धोइए, ठीक है। और फिर हमेशा वैक्सीनेट हो जाइए, मतलब कि वैक्सीनेशन लीजिए। वैक्सीनेशन मतलब होता है जैसे कि अभी कोरोना आया था तो सभी को वैक्सीन लग रहा था, तो कुछ लोग बोल रहे थे कि नहीं मैं हम तो वैक्सीन नहीं लेंगे। नहीं बच्चे ऐसा नहीं है, वैक्सीन लेना है जिससे आपको disease नहीं होगा उस टाइप से, ठीक है। और अगर और, और अब अभी पढ़े थे इस, इस वाले से सेक्शन में, यहाँ वाले सेक्शन में कि ना डॉक-, डॉक्टर ने अगर प्रिस्क्राइब किया है मेडिसिन तो उस मेडिसिन के डोजेस को कंप्लीट डोजेस लीजिए, ठीक है ना। तो, तो आप क्या क्या कर सकते हैं, इन सभी तर-, तरीकों से आप disease से बच सकते हैं। अदरवाइज़ आप आपको एक पिक्चर शो हो रहा होगा, आप उस पिक्चर की भी हेल्प ले, ले, ले सकते हो इसको, इसका answer देने के लिए, ठीक है ना। चलिए तो आग, आगे क्या बोला जा रहा है, आगे बोला जा रहा है leading a healthy life Begin with a clean environment, मतलब कि अगर आप मतलब, मतलब कि अगर क्लीन environment है तो आप healthy लाइफ जी सकते हैं। Thus it is important to keep our surrounding free from dirt and filth. Filth मतलब होता है गंदगी, गंदगी समझ लीजिए, गंदगी, ठीक है ना। So that we make we we may keep a check of several disease causing agent, मतलब कि हम अपने सराउंडिंग को क्लीन रखेंगे, फ्री फ्रॉम जर्म्स रखेंगे ना, तो हम लोग क्या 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 कर सकते हैं, बहुत सारे disease से बच सकते हैं। Sufficient amount of proper food and regular exercise will also keep us healthy, मतलब कि अगर हमको healthy रहना है तो हम लोग क्या करेंगे, sufficient amount of proper food, मतलब कि एक बैलेंस डाइट खाएँगे। बैलेंस डाइट क्या होता है, ऐसा डाइट जि, जि, जिसके अंदर सारे न्यूट्रिशन न्यूट्रिशन होते हैं, ठीक है ना, प्रॉपर अमाउंट में, ठीक है, उसको बोलते हैं बैलेंस डाइट। मतलब कि हम लोग बैलेंस डाइट खाएँगे और रेगुलर एक्सरसाइज करेंगे। रेगुलर एक्सरसाइज मतलब समझिए कि सिंपल समझिए कि आप क्या करते हो, वॉकिंग करते हो, बस आप वॉकिंग भी करोगे ना तो भी एक्सरसाइज वो काफ़ी अच्छा है। वॉकिंग करिए, मतलब कि सुबह उठने उठे तो क्या क्या करिए, अपना अपने घर के ही, मान लो कि घर के बाहर जा नहीं सकते तो, तो क्या करिए, घर में ही ना पाँच से दस दस मिनट चलिए, ठीक है ना। फिर खाना खाने के बाद, मतलब कि रात में जब खाना खा लेते हो तो उस उसके बाद टहलिए घर में ही या फिर बाहर में टहल सकते हैं, ठीक है। जो बच्चे रनिंग करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, जिमिंग करते हैं, अच्छी बात है, लेकिन ये हल्का सा भी अगर आप एक्सरसाइज करेंगे, जैसे कि है पहला है सुबह सुबह जल्दी उठिए, सुबह सुबह और सुबह क्या क्या करें, जल्दी उठिए और रात में जल्दी सोइए, ठीक है। तो ये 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 भी क्या है बच्चे, healthy लाइफ का क्या है, बहुत ही अच्छा मतलब कि डेली रूटीन है, इसको फॉलो करना चाहिए, ठीक है। आगे है disease have a direct infect sorry disease have a direct effect on the immune system of our body, मतलब कि disease क्या करता है, डायरेक्ट इफेक्ट करता है immune system of the body, मतलब कि immune system immune system direct किससे रिलेटेड है, disease से रिलेटेड है। अगर आपका इम्यून सिस्टम अच्छा है तो आपको disease नहीं होगा, अगर आपका आपका इम्यून सिस्टम अच्छा नहीं है तो आपको disease हो जाएगा। तो यहाँ पर यही बोला जा रहा है, if the immune system of our body is strengthened, मतलब कि अगर आपका इम्यून सिस्टम अच्छा है, we can remain healthy for a longer period of time, मतलब मतलब कि हम लॉन्गर टाइम तक, मतलब कि हम लंबे टाइम तक हम disease फ्री रहेंगे, हम healthy रहेंगे, ठीक है। तो इसके लिए हम बोल सकते हैं कि कि हमें अगर अपना इम्यून सिस्टम इम्यून सिस्टम को स्ट्रेंथन करना है, मजबूत बनाना है ना, तो हमें ना वैक्सीनेशन ले, लेते रह, रहना होगा टाइम टू टाइम। मतलब कि अगर कोई भी नया disease आता है फ्यूचर में और उसका मार्केट में या फिर हॉस्पिटल में या फिर कोई भी कहीं पर भी ना फ्री में फ्री में या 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 फिर पैसे दे करके ही ना क्या हो रहा है, वैक्सीनेशन हो रहा है ना, तो उस उस वैक्सीनेशन को आप ले लीजिए। इससे क्या होगा, आपका इम्यून सिस्टम क्या हो जाएगा, स्ट्रेंथनिंग हो जाएगा, मतलब कि मजबूत हो जाएगा और आपको फ्यूचर में वो disease नहीं होगा। और अगर होगा भी तो क्या होगा ना, तो आप आप उसे अच्छे तरीके से डील कर लेंगे, मतलब कि आप उसे सही हो जाएँगे तुरंत, ठीक है ना। तो ये यही से बोला जा रहा है। चलिए तो अब आगे पढ़ते हैं। देखिए आगे क्या बोला जा रहा है, तो आगे है Do you know, do you know, क्या आप जानते हैं डेवलपिंग इम्यूनिटी, मतलब कि अपने बॉडी के अंदर में इम्यूनिटी को डेवलप करिए। कैसे करिए? वैक्सीन लगा करके। वैक्सीन लगा करके कैसे हो सकता है? तो देखिए यहाँ, यहाँ पर थोड़ा सा एक कहानी है, थोड़ा कहानी समझते हैं। मतलब कि, अ, टू सेंचुरीज एगो, मतलब कि 200 साल पहले एन इंग्लिश फिजिशियन, एक English physician named Edward Jenner, मतलब कि एक इंग्लिश फिजिशियन थे जिन, जिनका नाम क्या था, एडवर्ड जेनर नाम था। रियलाइज डैट, उन्होंने ऐसा रियलाइज़ किया that milkmaid who had cowpox, मतलब कि ऐसा मिल्क मेड, मिल्क मेड मतलब कि जो दूध बेचता हो वैसा, तो मतलब कि, अ, मिल्क मेड मतलब कि जै, जै, जैसे कि जो लोग दूध बेचते हैं ना तो उन लोग बोलते हैं मिल्क मेड। तो milkmaid who had cowpox, मतलब कि ऐसे मिल्क मेड जिनको क्या हुआ था, काउपॉक्स हुआ था, मतलब कि काउ से होने वाली बीमारी, मतलब कि काउपॉक्स हुआ था। Did not catch smallpox, उन लोग को स्मॉल पॉक्स नहीं हुआ। स्मॉल पॉक्स बोलते हैं, चिकन पॉक्स बोलते हैं, ठीक है ना। इस स्मॉल पॉक्स नहीं हुआ इवन ड्यूरिंग एपिडेमिक्स, मतलब कि अभी क्या हुआ था, अभी ना, उम, को-, कोरोना आया था, तो कोरोना आया था ना, तो देखे, देखे थे ना सभी लोगों को कोरोना हो रहा था, आ, जो भी, जो भी इन्फेक्टेड पर्सन के पास में जा रहा था उन सभी को क्या हो रहा था, कोरोना हो जा रहा था। तो बच्चे उसको बोलते हैं पेंडेमिक। पेंडेमिक क्या होता है बच्चे? पेंडेमिक होता है ना, देखिए ना दो तरीके का वर्ड आता है, एक, एक, एक होता है पेंडेमिक और एक होता है एपिडेमिक। एपिडेमिक्स क्या होता है? एपिडेमिक्स मतलब मान लो कि ना ये, ये, ये ना हमारा कंट्री है, ऐसे करके ये ना हमारा ऐसे करके क्या है, ये कंट्री है, थोड़ा सा मैप थोड़ा ख़राब बन रहा है, ऐसे करके क्या है हम हमारा ये कंट्री है, ठीक है ना, मैप पे ध्यान नहीं देंगे, ऐसे करके हमारा एक कंट्री है ना, ठीक है। तो कंट्री है तो आ, आप आप ये बोल सकते हो ना कि ना अगर हमारे कंट्री के मान लो कि छत्तीसगढ़ है, यहाँ पर क्या है छत्तीसगढ़ है, अगर छत्तीसगढ़ में कोई बीमारी खूब फैल रहा है, खूब ज़्यादा छत्तीसगढ़ के सभी लोगों को हो गया है, ऑलमोस्ट सभी लोगों को हो गया है, तो उस, उसको बोलते हैं एपिडेमिक्स। क्या बोलते हैं? एपिडेमिक्स, मतलब कि किसी एक रीजन में वो क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा फैल रहा है, ठीक है ना। या फिर आपके मान लीजिए कि आप लोग जहाँ रहते हैं, ठीक है, आप लोग जहाँ रहते हैं वहाँ पर वो क्या हो रहा है, मान लो कि आप लोग, आप लोग यहाँ रहते हो और यहाँ पर को-, कोई, कोई disease क्या हो गया, पर्टिकुलर रीजन में क्या हो गया, बहुत ज़्यादा फैल रहा है, तो उसको हम बोलते हैं एपिडेमिक्स। क्या बोलते हैं? एपिडेमिक्स। और अग-, अगर वो पूरे आपके, अ, स्टेट में फैल गया है या फिर पूरे आपके कंट्री में फैल गया है, ठीक है ना, या, या, या फिर पूरे वर्ल्ड में फैल रहा है, तो उसको हम बोलते हैं पेंडेमिक। क्या बोलते हैं उसको हम लोग? पेंडेमिक बोलते हैं, पेंडेमिक्स। समझ, समझ में आया क्या? तो कोरोना तक क्या, क्या था, एक पेंडेमिक था। तो इसमें ये बोला गया कि एडवर्ड जेनर ने, ने ना ये रियलाइज़ किया कि ऐसे मिल्क मेड जिनको काउपॉक्स हुआ था उन लोग को स्मॉल पॉक्स नहीं हुआ जब एपिडेमिक फैला तो, ठीक है ना। आ, तो cowpox is a very mild disease. Cowpox क्या होता है, काउपॉक्स क्या होता है, एक, एक बहुत ही माइल्ड disease है, मतलब कि एक बहुत ही हल्का, हल्का disease है। Jenner try deliberately giving cowpox to people. तो, तो ना एडवर्ड जेनर ने क्या क्या किया, जानबूझ करके ना कुछ पर्टिकुलर लोगों को, कुछ पर्टिकुलर लोगों को, मान लीजिए कि लोग हैं, इन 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 पर्टिकुलर लोगों को क्या दिया, काउपॉक्स दिया। क्यों सर इनको काउपॉक्स दे दिया जब इन लोगों को नहीं था, था तो बच्चे दिया तो बहुत अच्छा काम किया। क्यों कि अगर इन लोग को जब काउपॉक्स दिया गया ना, काउपॉक्स दिया गया इन लोगों को, तो इससे हुआ फ़ायदा ये इन लोगों को कि इन लोग को काउपॉक्स हो गया। क्या हो गया, काउपॉक्स हो गया, मतलब कि इन लोगों को माइल्ड disease हो गया, मतलब कि हल्का हल्का disease हो गया। तो अब जब, जब काउपॉक्स, जब काउपॉक्स इन लोग को हो गया और जब ये लोग काउपॉक्स से ठीक हो गए, ठीक हो गए, तो उसके बाद क्या हुआ, जब, जब चिकन पॉक्स फैला, जब चिकन पॉक्स फैला ना, या, या फिर चिकन पॉक्स के बाद, चिकन पॉक्स के बाद अगर इन लोग को ना फिर से मान लो ना कि किसी एरिया में ना हज़ार लोग रहते हैं, वन थाउजेंड लोग रहते हैं, और, और इन लोगों को एडवर्ड जेनर ने क्या दिया था, काउपॉक्स दिया था, ठीक है ना। तो, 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 आ, उन, उन, उन हज़ार लोगों को, को अगर चिकन पॉक्स होगा ना, तो इन, इन सभी लोगों को चिकन पॉक्स नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, क्यों? क्योंकि इनके बॉडी के अंदर पहले, पहले से ही क्या हो गया है, इम्यूनिटी डेवलप हो गया है। कैसे सर डेवलप हो गया है, जो एडवर्ड जेनर ने काउ पॉक्स दिया ना, तो उसके खिलाफ क्या हो गया था, बॉडी पहले से ही एंटीबॉडीज़ बना लिया था, जिसकी वजह से क्या हुआ, जब चिकन पॉक्स फैला पूरे इस इन लोग के एरिया में, तो इन लोगों को नहीं हुआ। अगर, और अगर हुआ भी होगा ना, तो क्या होगा, इन लोग, इन लोग जिन लोग को काउपॉक्स का दिया गया था, काउपॉक्स का virus, वो क्या होगा, तुरंत उन लोग ठीक हो गए इस disease से। समझ में आ गया? I think समझ में आया होगा कि क्या बोलना चाह रहा हूँ मैं, ठीक है। तो cowpox as he can doing in the picture and and found that they were not resisted to smallpox, मतलब कि दे वर नाउ, तो इसलिए क्या हो गया कि उन लोग स्मॉल पॉक्स से क्या हो गए, अपने आप को रोक लिए, ठीक है। मतलब कि उन लोग को काउपॉक्स नहीं हुआ, मतलब सॉरी उन लोग को स्मॉल पॉक्स नहीं हुआ, और अगर हुआ भी तो लोग तुरंत उससे ठीक हो गए, ठीक है। तो फिर इसमें आग, आगे बोला जा रहा है this was because the smallpox virus. इस तरीके से हम लोग बोल सकते हैं ना कि स्मॉल पॉक्स का जो virus है वो क्लोजली रिलेटेड है काउपॉक्स के virus से, मतलब कि काउपॉक्स का virus और स्मॉल पॉक्स का virus दो, दोनों क्या है, एक दूसरे से के, के सिमिलर है, मतलब कि जैसा इस इफेक्ट स्मॉल पॉक्स दिखाता है वैसा ही इफेक्ट काउपॉक्स भी दिखाता है, ठीक है ना। आगे है काउ इज वेका, काउ को बोलते हैं वेका लैटिन, लैटिन लैंग्वेज में, and cowpox is vaccinia, vaccinia cowpox को वो बोलते हैं वैकीनिया। इसी से, इसी वर्ड से, फ्रॉम दिस रूट, इसी रूट वर्ड से ना वैक्सीनेशन क्या हो गया है, वर्ड निकल करके आया है, ठीक है। समझ में आ गया इतना? इसको ना वैक्सीनिया भी पढ़ सकते हैं, वैक्सीनिया, ठीक है ना। आगे बोला जा रहा है वैक्सीनेशन इज़ द प्रोसेस। अब हम लोग समझते हैं कि वैक्सीनेशन क्या होता है बच्चे। तो ना इम्यूनिटी का डेफिनेशन आप लोग को जब अभी सॉल्यूशन करवाऊंगा ना तो उसमें बता दूंगा इम्यूनिटी का डेफिनेशन, ठीक है ना। और ना वैक्सीनेशन का भी डेफिनेशन क्या है बच्चे, इंपॉर्टेंट है ना, ये इस chapter में पूछा जा, जा सकता है आपसे। तो बोलोगे वैक्सीनेशन इज़ द प्रोसेस, ये क्या एक प्रोसेस है बाय विच, जिसके जरिए इम्यूनिटी, इम्यूनिटी आपके बॉडी में डेवलप कराया जा, जाता है टुवर्ड स्पेसिफिक disease, किसी पर्टिकुलर disease का is developed in your, in our body. मतलब कि vaccination is the process by which immunity toward specific disease is developed in our body. A mild control amount usually in inactive form of disease causing microorganism is introduced in the body that alert the immune system, making it produce enough of agent that can fight the disease causing micro during the an actual infection. तो इसमें बोला क्या जा रहा है, तो इसमें सिंपल सा ये बोला जा रहा है कि अगर, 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 अगर आपको, अगर आपको किसी disease के खिलाफ, किसी disease के खिलाफ क्या, क्या करना है, आपके बॉडी में डेवलप करना है इम्यूनिटी। अगर किसी disease के खिलाफ आपके बॉडी में डेवलप करना है इम्यूनिटी, तो आपको क्या किया जाएगा, जो, जो एक्चुअल disease है, जो एक्चुअल disease है उसका आपको माइल्ड कंट्रोल अमाउंट में क्या दिया, दिया जाएगा पहले ही। जै-, जै-, जैसे कि ना या, याद रखिए हुआ क्या था, हुआ क्या था, सपोज करें ना कि कोरोना, जब, जब ना कोरोना जब हो रहा था ना, तो ना लोगों ने क्या क्या किया था, वैक्सीन दिया था। तो उस, उस वैक्सीन में था क्या, उस वैक्सीन में ये था ना कि ना, अ, जै-, जै-, जैसे ना को-, कोई पर्सन है, कोई, कोई पर्सन है, healthy पर्सन, सपोज करिए कि मैं ही हूँ ना, तो क्या है, मेरे को जब कोरोना का वैक्सीन लग रहा था ना, तो मेरे अंदर, मेरे, मेरे, मेरे बॉडी के अंदर क्या हुआ था, कोरोना के virus को डाला गया था। सर कोरोना के virus को क्यों, क्यों, क्यों डाला गया था बच्चे? कोरोना के virus, एक्चुअल virus को नहीं, उसके माइल्ड कंट्रोल्ड अमाउंट, मतलब कि ऐसा या, या, या फिर बोल सकते हो इनएक्टिव virus को, इनएक्टिव virus को डाला गया था जो कि मे-, मेरे बॉडी को ज़्यादा इफेक्ट नहीं करेगा, ठीक है ना। और मेरे अंदर क्या करेगा, उस microbes के, उस microbes के खिलाफ क्या क्या करेगा, इम्यूनिटी सिस्टम डेवलप कर देगा, जिससे मुझे ये पता चलेगा कि अगर, अगर फ्यूचर में, अगर फ्यूचर में मुझे वो disease होता है तो मुझे कैसे लड़ना है, मतलब कि मुझे नहीं, मेरे, मेरे बॉडी के इम्यून सिस्टम को कैसे लड़ना है, वो, वो क्या, क्या, क्या करेगा, पहले से ही जाने रहेगा। और क्या, क्या करेगा, अगर कोरोना का virus मेरे बॉडी के अंदर आ जाता है एक्चुअली में, तो क्या, क्या, क्या करेगा, मेरा इम्यून सिस्टम उसको ख़त्म कर देगा, ठीक है। तो यही बच्चे की क्या करते हैं हम लोग, जब भी कभी वैक्सीन लगाते हैं ना, तो हम लोग माइल्ड, तो ना इसने भी एडवर्ड जेनर ने भी यही यही किया था। काउ पॉक्स जो जो कि माइल्ड disease होता है ना, वो क्या किया था, लोगों को दे दिया था, जिससे हुआ ये था कि उन लोगों के अंदर इम्यूनिटी डेवलप हो गया था काउपॉक्स के खिलाफ। तो वैसे ही जब स्मॉल पॉक्स लोगों को हुआ तो जिन लोगों को दिया गया था काउपॉक्स उन लोग को स्मॉल पॉक्स नहीं हुआ। इससे फ़ायदा ये हुआ कि अगर उन लोग को फ्यूचर में स्मॉल पॉक्स होता भी ना तो क्या होता, उनका बॉडी तुरंत अलर्ट हो जाता और बोलता कि हाँ ये virus हमारे पास पहले भी आ चुका है, मुझे पता है कि इससे कैसे लड़ना है। तो आपका इम्यून सिस्टम उससे लड़ता और उस disease को तुरंत सही कर देता औरों के कंपेरिजन में। तो यह यही होता है बच्चे प्रोसेस, वैक्सीनेशन के प्रोसेस के समय, ठीक है ना। एक्चुअल इन्फेक्शन के पहले आपको इन्फेक्शन कराया जाता है, दिया जाता है, ताकि आप क्या हो जाए, उसके उस disease के खिलाफ आपके बॉडी में क्या हो जाए, इम्यूनिटी डेवलप हो जाए। तो I think आपको मैं समझा पाया हूँ कि ये वैक्सीनेशन क्या है और इसमें क्या क्या होता क्या है। चलिए अब आगे पढ़ते हैं। आ, देख देखिए ना बच्चे, आप लोग को ना वैक्सीनेशन का ना क्या हो रहा होगा, पिक्चर शो हो रहा होगा वैक्सीनेशन का, मतलब कि आप लोग को वैक्सीनेशन का डेफिनेशन शो हो रहा होगा और आप लोग को शो हो रहा होगा इम्यूनिटी का। इम्यूनिटी को बोलते हैं इम्यूनाइजेशन, इम्यूनाइजेशन, इम्यूनाइजेशन भी बोलते हैं इम्यूनिटी को। तो, तो दोनों का डेफिनेशन आपको शो हो रहा होगा, तो आप लोग दोनों, दोनों डेफिनेशन को प्रेफर कर सकते हो अपने answer क्वेश्चन के लिए, ठीक है ना। देखिए अब आते हैं हम लोग एक्सरसाइज के क्वेश्चन पे। तो इसमें क्या बोला जा रहा है, तो इसमें सबसे पहले बोला जा रहा है, तो पहला ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है इसमें चूज the correct option, मतलब पहला क्वेश्चन है which of the following is an infectious disease. तो कौन सा infectiousdiseases है, तो नाइट ब्लाइंडनेस ये बच्चे, ये बच्चे नॉन इन्फेक्शियस है, मतलब कि जि, जिस पर्सन को होगा ये ना क्या होगा, मतलब कि मान लो कि अगर मुझे नाइट ब्लाइंडनेस हुआ है ना तो ना ये, ये आपको नहीं फैलेगा, आप तक ये कम्युनिकेबल नहीं होगा, तो ये नाइट ब्लाइंडनेस नहीं होता है infection disease. Diabetes, diabetes अगर मुझे है तो ना मेरे साथ रह, रहने से आप लोगों को डायबिटीज़ नहीं होने वाला है, तो ये, ये भी क्या है बच्चे, नॉन infectiousdiseases है। ब्लड प्रेशर, अगर मुझे ब्लड प्रेशर है तो भी क्या होगा, आप लोगों को ब्लड, ब्लड प्रेशर फैलेगा नहीं। लेकिन अगर मुझे Cholera है, Cholera है तो Cholera क्या होता है बच्चे, Cholera, Cholera ना बच्चे, ये ना बच्चे bacteria के थ्रू होता है। किस, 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 किसके थ्रू होता है, bacteria के थ्रू होता है। और bacteria के थ्रू कैसे भी, आ, कैसे मतलब कि मतलब कि अगर आप गंदा पानी या गंदा खाना खा लेते हो ना तो ना उसकी वजह से आपको होता है। तो हाँ, अगर आपको Cholera होगा तो अगर आप, अगर आप इन्फेक्टेड हो गए हो तो आपके साथ आपका अगर दोस्त है तो उसको भी क्या हो जाएगा बच्चे, कोले-, Cholera हो सकता है। तो ये क्या है बच्चे, infectiousdiseases है। What causes AIDS, AIDS किससे होता है तो बच्चे, तो एड्स होता है एच आई वी virus से। किससे होता है, एच आई वी से। एच आई वी मतलब कि human immuno virus, human immuno deficiency virus, human immuno deficiency virus. याद रखिएगा बच्चे, एड्स का फुल फॉर्म और एच आई वी का फुल फॉर्म याद रखिएगा, याद रखिएगा। एड्स का होता है acquired immune deficiency syndrome, acquired immune deficiency syndrome, और एच आई वी का होता है ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी virus.
तो ये क्या है बच्चे, virus के थ्रू होता है, bacteria के fungi के थ्रू, ये सब के थ्रू नहीं होता है। थर्ड, थर्ड है which disease is not infectious, कौन सा disease फैलता नहीं है, फैलता नहीं है तो कौन सा disease नहीं फैलता है, तो टाइफाइड नहीं फैलता है, लेप्रेसी नहीं फैलता है, स्मॉल पॉक्स नहीं फैलता है, कि ब्लड कैंसर नहीं फैलता है। तो हम, हम लोग पढ़े थे कि ब्लड कैंसर नहीं फैलता है। क्यों सर ब्लड कैंसर नहीं फैलता है? क्यों? क्योंकि, अ, बच्चे ब्लड कैंसर जो होता है ना वो वो, वो, वो क्या होता है, पर्सन टू पर्सन होता है, इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल होता है, ठीक है ना। तो जैसे कि स्मॉल पॉक्स है, तो बच्चे स्मॉल पॉक्स होता है, आ, virus की वजह से, किसकी वजह से होता है, ये virus की वजह से होता है। और बच्चे जो ये बाकी के जो दो ये है, ये, ये, ये दोनों होते हैं bacteria से, तो ये होता है virus के थ्रू, ये होता है दोनों bacteria के थ्रू। और ये क्या है बच्चे, नॉन infectiousdiseases है, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग आगे पढ़ते हैं। देखिए अब सेकंड क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, तो सेकंड बोला जा रहा है सजेस्ट टू कंडीशन, दो कंडीशन बताइए necessary for having good health, good health के लिए। तो देखिए बच्चे, अ, गुड health के लिए आप बोल सकते हैं ना कि गुड health के लिए हमें क्या करना चाहिए, तो हमें पह-, पहले पहला तो, अ, अपना पर्सनल हाइजीन एंड सराउंडिंग को क्लीन रखना चाहिए, मेंटेन करना चाहिए। दूसरा आप बोल सकते हो कि सफिशिएंट अमाउंट में हम लोग को न्यूट्रिशियस फूड खाना चाहिए, ठीक है ना। ती-, तीसरा हम लोग बोल सकते हैं कि हम लोग, हम लोग जितना हमारा एबिलिटी है, जितना हमारा विल है, हमें उतना ही, अ, वर्क करना चाहिए। अ, मेंटली और फिजिकली हम लोग को क्या, क्या होना चाहिए, एक्टिव रहना चाहिए। और हाँ, इतना ही बोल सकते हो। और अदरवाइज़ आप लोग को जो पिक्चर हो रहा होगा ना, उस, उस, उस पिक्चर का, का भी आप लोग क्या ले सकते हो, हेल्प ले सकते हो अपने सॉल्यूशन के लिए, ठीक है ना। तो बच्चे चलिए, अ, इस, ये क्वेश्चन तो हो गया। क्वेश्चन नंबर थर्ड अब देखते हैं, write any two causes of disease. तो, तो disease के दो कॉजेस कौन कौन से हो सकते हैं? तो बच्चे तो ना disease के दो कॉजेस में ह-, हम लोग पढ़ते हैं ना कि कॉजेस ऑफ disease में क्या होता है, हम, हम लोग ने, मैंने आपको तीन टाइप का बताया है, लेकिन आपको ना, अ, टू कॉजेस ऑफ disease बताना है। तो आप बोलोगे ना कि पहला होता है इमीडिएट कॉजेस और दूसरा होता है कंट्रीब्यूटिंग कॉजेस। तो वो बोलोगे ना कि immediate causes, uh, it include pathogens that is virus और bacteria, और कंट्रीब्यूटरी कॉजेस में बोलोगे कि it include other, uh, factors such as poor health, genetic disorder, improper functioning of the body organ, ये, ये, ये सभी, ठीक है ना। अदरवाइज आप लोग को जो सॉल्यूशन हो रहा होगा ना, आप लोग उसकी भी हेल्प ले सकते हो अपने क्वेश्चन के answer को देने के लिए, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है during the past one year, मतलब कि पिछले एक साल में how many times did you fall sick, तो आप कितनी बार बीमार पड़ पड़े हो, तो बोल दीजिएगा, अपने मन से बोलिएगा ना, कुछ भी कोई, कोई आपका चेक करने जाएगा नहीं, बोल दीजिएगा वन टाइम्स या ट्वाइस या, या, या थ्राइस या थ्री टाइम्स या फोर टाइम्स, जो भी मन करे वो बोलेगा। What was the disease, और, और वो disease क्या था, तो आप बोल सकते हो कि ना फी, फीवर बोल सकते हो या फिर commoncold बोल सकते हो या फिर diarrhea बोल सकते हो, कुछ भी disease अपने मन से, अपने मन से जो भी कफ बोल सकते हो, हेडेक बोल सकते हो, जो मन करे वो वो बोलोगे। हाँ, अब क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन को समझिए, क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन जरूरी है। तो पहला क्वेश्चन है what change would you make in your daily routine to ward off this disease. तो मतलब कि आपने क्या-क्या चेंजेस किया अपने disease को ख़त्म करने के लिए, disease को ख़त्म करने के लिए। तो बच्चे या, याद रखिएगा, आप बोलो, बोलोगे ना कि ना आ, हम, हम लोगों ने क्या किया, क्लीन ड्रिंकिंग वाटर पिया, मतलब कि all always drink clean water, ठीक है ना। आ, फिर wash our hand properly before meal and after meal, ऐसा करके। फिर बोल, बोलोगे कि हम, हमने अपने क्या क्या सराउंडिंग को, को क्लीन किया, ठीक है ना, जिससे कि क्या हो, जिससे कि infectiousdisease स्प्रेड ना हो, ना हो, ठीक है ना। और, और बोल सक-, सकते हो कि ना अर्ली टू बेड, बताया, बताया था ना, early to bed and early to rise, इस, इस वाले हैबिट को डेली रूटीन में लेकर के आया, जिससे कि क्या है, आ, हम उस disease से तुरंत, आ, मतलब कि, disease हमको फिर ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक नहीं हुआ। सेकेंड है what changes would you like to bring in your surrounding to save our self from है। तो बोला ये जा रहा है कि अगर आपको मतलब कि, आ, कि आप अपने सराउंडिंग में क्या-क्या चेंजेस करेंगे जि-, जिससे कि ये disease फिर से कभी किसी को ना हो या आपको खुद ना हो। तो सिंपल सा ये बोलोगे ना कि ना, आ, हम लोग क्या करेंगे, अपने आसपास को क्लीन रखेंगे, ठीक है ना, हमेशा प्योर ड्रिंकिंग वाटर, वाटर पियेंगे, ठीक है ना, आ, ने-, नेबरहुड को क्लीन रखेंगे और मोर से मोर प्लांटेशन करेंगे, मतलब कि आ, plant more and more tree करेंगे, जिससे क्या होगा, हमारा सराउंडिंग क्या रहेगा, क्लीन रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, question five, a child fail to tell, एक, एक बच्चा जो कि बता नहीं पा रहा है वेदर शी इज सिक, कि वो बीमार है, है, how will you find out, आप कैसे फाइंड करोगे कि वो बीमार है। तो ये कैसे फाइंड कर सकते हैं बच्चे, तो देखिए पहला है वेदर शी सिक्स, कि वो आप कैसे फाइंड करोगे कि वो बीमार है। तो बच्चे तो ना उ-, उसके ना, आ, बॉडी टेम्परेचर को देखिए, उसको देखिए कि क-, कहीं उसके आँखों से पानी आ रहा है कि नहीं, मतलब कि, आ, आ, उसके, उसके टेम्परेचर को चेक करिए, बॉडी के टेम्परेचर को। सेकेंड, उसके, अ, कंटिन्यूअस अगर वो रो रहा है, क्राइंग कर रहा है, अ, खाना नहीं खा रहा है ढंग से, वॉमिटिंग कर रहा है, उसके आँखों से पानी आ रहा है या उसकी आँखें लाल लाल हो रही हैं, ठीक है, ये, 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 ये सभी क्या हो सकते हैं, अ, रीज़न हो सकते हैं कि, कि बच्चा क्या है, सिक है, ठीक है ना। तो आप लोग को पिक्चर से हो रहा होगा इसका, तो आप लोग इसका answer दे, दे सकते हो। सेकेंड, सेकेंड क्वेश्चन क्या है, सेकेंड क्वेश्चन है what her sickness is, इसका उसके, उस, उसके बीमारी का क्या कारण है। तो बीमारी का क्या, क्या कारण है, अब आप डॉक्टर मत बनिएगा, अब आप डॉक्टर मत बनिएगा। अगर बच्चे को बीमारी है तो आप उसे डॉक्टर के पास ले, ले जाइएगा, डॉक्टर से कंसल्ट करवाइएगा, उसको बताइएगा symptoms कि हाँ बच्चे को ऐसा ऐसा है, ठीक है।
तो जब आप क्या क्या करेंगे, डॉक्टर के पास लेकर के जाएंगे ना बच्चे को, तो ना डॉक्टर क्या क्या करेगा, अच्छे तरीके से उसके symptoms को चेक करेगा कि हाँ उसे उसे एक्चुअली में हुआ क्या है, ठीक है। और और फिर क्या करेगा, अगर वो बोलता है कि ना इसका टेस्ट करवाइए, कुछ ब्लड टेस्ट करवाइए या यूरिन टेस्ट करवाइए, तो करवाइएगा बस उस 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 बच्चे का। आ, और, और डॉक्टर के अकॉर्डिंग क्या करिएगा आप, आ, डॉक्टर जैसा जैसा बोलता है वैसा काम करिएगा, ठीक है ना। तो इस, इसका answer क्या लिखोगे, तो आप लोगों को पिक्चर शो हो रहा होगा, आप लोग उन सभी में से कोई सा भी answer इसका लिख सकते हो और आप, आप लोग समझ सकते हो ना, जो आपको समझ में आ रहा है, जो आप exam में अच्छे तरीके से लिख सकते हो उसको पढ़िएगा। ऐसा नहीं कि तीनों को पढ़ने लग गए, मतलब कि देख करके पढ़िए कि, कि आप क्या चीज़ अच्छे से पढ़ सकते हो, जो आपको समझ में आ रहा हो, जो easy टू लैंग्वेज हो, आपको easy टू आप, आप लर्न कर सकते हो, उसको याद करिएगा, ठीक है ना। अब बच्चे देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, what is the difference between infectious and non infectious disease, give an example of each. मतलब कि infectiousdiseases और noninfectiousdiseases क्या है इसके बारे में बताइए और इसके एग्जांपल दिए। बच्चे देखिए, जब मैं पढ़ा रहा था ना इन्फेक्शियस और नॉन, नॉन इन्फेक्शियस, तो आप लोग को मैंने ना जो, जो पिक्चर शो किए, किया था उस समय, तो ना आप लोग ना उसको फॉलो कर सकते हो, वो बहुत अच्छा डेफिनेशन था और आपको सौ, शॉर्ट डेफिनेशन था, ठीक है। तो infectiousdiseases क्या होते हैं, ऐसे disease जो कि क्या होते हैं, आ, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के थ्रू या, या, या बोल सकते हो microbes के थ्रू फैलते हैं, कम्युनिकेट होते हैं वन पर्सन, मतलब कि इन, इन्फेक्टेड पर्सन से अनदर पर्सन में, healthy पर्सन में, उसको बोलते थे infectiousdiseases। और ऐसे disease जो कि क्या होते हैं, आ, वन पर्सन टू अनदर पर्सन फैलते नहीं है, मतलब कि पैथोजेंस बोलते हैं ना इन microbes को, तो, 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 तो जो पैथोजन के थ्रू फैलते नहीं है ना, उनको बोलते हैं हम लोग नॉन, noninfectiousdiseases। तो इसका एग्जाम्पल फिर बोलेगा कि एग्जाम्पल में इन्फेक्शियस में कौन कौन सा हो जाएगा, Cholera हो जाएगा, आपका T.B. हो जाएगा, आपका एड्स हो जाएगा, ठीक है ना, commoncold हो जाएगा, कफ हो जाएगा, ठीक है ना, ये, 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 ये सभी हो जाएंगे। और नॉन इन्फेक्शियस में आप बोल सकते हो कि कैंसर है, ब्लड कैंसर है, ब्लड प्रेशर है, और फिर एक और था ना, कैंसर है, ब्लड प्रेशर है, और एक और था नाइट ब्लाइंडनेस है, डायबिटीज़ है, ये, ये सारे क्या है, noninfectiousdiseases है, ठीक है। अदरवाइज़ आप लोग को जो पिक्चर शो हो रहा होगा आप लोग उस पिक्चर की भी हेल्प ले सकते हो अपने क्वेश्चन के answer को देने के लिए, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्या क्या करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन में मूव करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन बोला जा रहा है, in which of the following situation, इन तीनों सिचुएशन में से you have maximum chance of falling sick, तो किसका चांस है, मतलब कि इन, इन तीनों सिचुएशन में से किस चांस का मैक्सिमम चांसेस है ना कि आप बीमार पड़ सकते हो। तो पहला During and your your examination, क्या आप एग्जामिनेशन के समय, मतलब कि क्या आप exam के प्रेशर के समय बीमार पड़ सकते हो कि मतलब कि अगर अच्छा अरे मेरा तो exam आ रहा है तो मैं मे, मेरे को क्या हो जाएगा, मेरे को बीमारी हो जाएगा। नहीं बच्चे, ऐसा को ये ये कोई रीज़न नहीं है। हाँ, आपका हेडेक हो सकता है कि आप प्रेशर लोगे तो आपका हेडेक हो सकता है, लेकिन आ, आप आप बीमार नहीं पड़ोगे, ठीक है ना। बीमार पड़ते हैं हम लोग जब कोई नॉन नॉन मतलब कि infectiousagent हमारे बॉडी के अंदर आता है तब हम लोग बीमार पड़ते हैं, ठीक है। You you travel by bus और ट्रेन फॉर टू डेज, अगर आप क्या करते हो, ट्रैवल करते हो बस से या ट्रेन से तो आप बीमार पड़ जाओगे। नहीं बच्चे, ये कोई वैलिड रीज़न नहीं हुआ। फिर नेक्स्ट बोला जा रहा है your friend is suffering from measles, measles से आपका फ्रेंड सफ़र कर रहा है और आप गए उससे मिलने। मेसेल्स तो समझ लीजिए कि चिकन पॉक्स, चिकन पॉक्स से आपका को, कोई दोस्त सफ़र कर रहा है और आप गए उससे मिलने, तो क्या होगा, आपको disease हो सकता है? तो बिल्कुल हो सकता है। ये क्या है, इन infectiousdiseases है। क्या है ये? infectiousdiseases है जो कि एन इन्फेक्टेड पर्सन से healthy पर्सन में ये स्प्रेड होता है, फैलता है। तो बच्चे हाँ, आपको इससे ज़्यादा ज़्यादा चांसेस है कि क्या हो सकता है, आप बीमार फॉलिंग सिक हो सकते हो। समझ में आ गया? तो ये कंडीशन थ्री जो है ना बच्चे, यही रीज़न है जिससे आप क्या मैक्सिमम चांस है कि आप बीमार पड़ सकते हो, ठीक है। तो आप जो मैं बोला उसको फॉलो कर सकते हो, या या फिर आपको जो सॉल्यूशन शोज हो रहे होंगे इसका answer आप, आप, आप लोग उन सभी answer में से जो आपको answer सही लगता है आ, उसको आप पढ़ पढ़ करके समझ सकते हो, ठीक है। आगे है व्हाट इज़ इम्यूनिटी, इम्यूनिटी क्या होता है? तो मैंने ना आप लोग को ना इम्यूनिटी का ना डेफिनेशन दिखाया था जब मैं आगे पढ़ा, मतलब जब मैं पढ़ा रहा था तो, तो इम्यूनिटी का डेफिनेशन आप लोग दे सकते हो। How does it affect our health, ये हमारे health को कैसे अफेक्ट करता है। Explain with an example, example के साथ बताइए। तो बच्चे इम्यूनिटी कुछ नहीं, इम्यूनिटी क्या है, बॉडी का रेजिस्टेंस पावर है। रेजिस्टेंस पावर है मतलब कि आपको disease होने से रोकता है, ये disease होने से आपको ये, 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 ये बचा करके रखता है। तो इम्यूनिटी बोल सकते हो। To fight against the disease causing organism is called immunity, ठीक है ना, इज कॉल्ड इम्यूनिटी। या फिर इसका आप एक और एग्जांपल दे सक, मतलब कि डेफिनेशन दे सक, दे सकते हो कि immunity is the ability of an organism to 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 resist a particular infection, particular infection by the action of specific antibodies, मतलब कि किसी स्पेसिफिक एंटीबॉडीज़ की हेल्प से आप किसी पर्टिकुलर इन्फेक्शन से आप बच बचा पाते हो अपने आप को, उस एबिलिटी को हम लोग क्या बोलते हैं, इम्यूनिटी बोलते हैं, ठीक है। तो बच्चे देखिए ना, इसका भी ना आप लोग को answer शो हो रहा होगा, आप लोग इसमें से मतलब कि आपको जो भी answer सही लगता है आप उन सभी answer को फॉलो कर सकते हो और अपने क्वेश्चन का answer आप दे दे सकते हो। सारा सारा answer क्या है, वेरीफाइड को answer है, ठीक है ना। मैंने उसको पढ़ लिया है, देखा है कि हाँ ये answer सही हो सकता है, और जो आपको सही लगता है आप उस answer को दोगे कि जो आपको, जो आप easy तरीके से आप बोल सकते हो, ठीक है ना, एक्सप्रेस कर सकते हो, तो आप answer दोगे, और जो आपको समझ में आ जाए अच्छे तरीके से उसका answer दीजिएगा, ठीक है।
देखिए तो, अम, क्वेश्चन नंबर 9 क्या बोला जा रहा है, give an example to justify that prevention is better than cure. मतलब कि इस स्टेटमेंट को ना आप एक एग्जांपल दे करके जस्टिफाई करिए कि प्रिवेंशन क्या होता है, बेटर होता है क्योर से। मतलब कि आप क्या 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 करिए, अपने आप को बचा करके रखिए कि आपको बीमारी ही ना हो, और जब बीमारी ही नहीं होगा तो आप क्या रहेंगे, आप मतलब कि आप healthy रहेंगे। तो बोल, बो, बो, बोलोगे ना कि ना prevention is better than cure is a true statement है। तो बोलोगे कि अगर हम, हम लोग अपने सराउंडिंग को क्लीन रखते हैं, क्या रखते हैं, क्लीन रखते हैं, तो हमें disease होगा ही नहीं। और जब, जब disease ही नहीं होगा तो हम लोग क्या, क्या कर सकते हैं, हम लोग, आ, हमारा, हमारा मनी का वेस्टेज नहीं होगा, हमारा मनी का वेस्टेज नहीं होगा, और, और हम लोग, आ, हम, हम, हम कभी बीमार पड़ेंगे ही नहीं, ऐ, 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 ऐसा है। और, और एक एग्जाम्पल दे देंगे, ठीक है ना। तो आप लोग को ना, अ, इसके ना, इसका भी आप लोग को सॉल्यूशन सोर्स हो रहा होगा, दिख रहा होगा। तो अगर आप लोग को जो भी, जो भी सॉल्यूशन आप लोग को सम-, समझ में आता है, अच्छा लगता है, आप लोग उस सॉल्यूशन को प्रीफर कर सकते हो, ठीक है ना। अगर फिर भी कुछ डाउट हो कि नहीं सर ये answer समझ में नहीं आ रहा है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो कि सर हाँ सर बताइए ऐसा करके, ठीक है ना। तो देखिए ना बच्चे, यह यहाँ, यहाँ पर ना वार्निंग दिया हुआ है। अब ना क्वेश्चन answer तो खत्म हो चुका है, बस हल्का सा वार्निंग दिया तो इसको समझा दे रहा हूँ, बस एक दो मिनट का है बस। देखिए इ-, इफेक्ट का, स्मोकिंग का क्या इफेक्ट होता है, तो स्मोकिंग हमारे लंग्स को इफेक्ट करता है। अ, स्मोकिंग में जो यूज़ होता है ना निकोटीन, निकोटीन क्या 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 करता है, लंग्स को ख़राब करता है। और, और ये जो निकोटीन है, ये जो निक-, निकोटीन है वो, वो, वो कहाँ से आता है, वो आता है, अ, लीव्स ऑफ निकोटम टोबैकम, मतलब कि एक, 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 एक प्लांट होता है जिसके पत्ती का, ए, मतलब कि जो इस, इस प्लांट का ही नाम समझ लीजिए कि क्या, क्या, क्या नाम है, निकोटिनम टैबोकम, टैबोकम, अ, जि-, जिसे टोबैको बनाया जा, जा जाता है। और टोबैको जिसे बनाया जाता है ना, तो उससे क्या हो सकता है, टोबैकिंग मतलब कि टोबैको खाने से, मतलब कि तंबाकू, तंबाकू बोलते हैं। अ, स्मोकिंग में भी तंबाकू रहता है ना, अंदर में भरा हुआ रह, रह रहता है। और टोबैको, टोबैको मतलब कि, आ, आप, आप, आप लोग नॉर्मल मतलब कि जो खाता होगा ना वो ना, उससे आप सुनो, सुनोगे खैनी, खैनी करके बोलते हैं इसको, ठीक है ना। तो टेकिंग टोबैको से क्या होता है, आपको कैंसर हो सकता है, लिप्स का, इंटरनल लाइनिंग ऑफ माउथ का, टंग का, ट्रैकिया का, लंग्स का, ये, ये सारे हो सकते हैं, आपको प्रॉब्लम हो सकते हैं, ठीक है ना। फिर है, फिर है ड्रिंकिंग, ड्रिंकिंग मतलब कि जो लोग अल्कोहल पीते हैं, तो अल्कोहल को पीना क्या, क्या, क्या है बच्चे, बहुत ही बैड हैबिट है, ठीक है ना। Alcoholism causes loss of concentration, अगर आप अल-, अल्कोहल पी लेते हैं ना तो आपका कंसंट्रेशन, अ, ठीक, ठीक से काम नहीं करेगा, आप अपना कंसंट्रेशन खो देंगे, ठीक है ना। अफेक्ट द लीवर, इससे लीवर को अफेक्ट, अफेक्ट होता है, और जब लीवर अफेक्ट होगा ना बच्चे, तो आपको ना, अ, लीवर का कैंसर भी हो सकता है। मतलब कि ज़्यादा हमें पीना ही नहीं चाहिए, मतलब कि पीना ही नहीं चाहिए, ज़्यादा क्या पीना ही नहीं चाहिए हमें, ठीक है ना। तो इससे ना लीवर कैंसर हो सकता है, जॉन्डिस हो सकता है, हेपेटाइटिस हो सकता है, ये, ये, ये सारी चीज़ें हो सकती है, ठीक है।
अदर अदर इंटॉक्सिकेटिंग सब्सटेंस क्या है, तो गांजा है, भांग है, ओपियम है, कोकेन है, ये सारे क्या है, सारे है, सारे जो है वो क्या है, डे, डे, डेंजरस टू health है। इन सा, सारे का को कभी भी हमें कंज्यूम नहीं करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि इन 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 सभी से हमें आ, हमारे health को बहुत ही ख़राब इफेक्ट होता है और हमें कैंसर तक भी हो सकता है, ठीक है। तो I hope आप लोग को बस आ, आज का video यहीं तक है। अगर आप लोग को जो भी डाउट होगा आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो I hope आप लोग को ये video और मेरे पढ़ाने का मेथड अच्छा लगता है। अगर आपको कोई video पसंद आया और मैं आपको सिखा पाया तो please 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 video को लाइक करिए, कमेंट करिए और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you.